बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं Naheed. आज हम बनाएंगे बिल्कुल नई और यूनिक तरह की बिरयानी जिसका नाम है Mutton Bhuna biryani. इस बिरयानी को शायद ही आपने कहीं देखा होगा या खाया होगा। स्मोकी फ्लेवर वाली इस बिरयानी में मटन की अच्छी तरह से भुनाई की जाती है। हर एक बोटी सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होती है और बिरयानी खाने के बाद भी आपके हाथों में काफ़ी देर तक इसके मसालों की खुशबू आएगी। तो चलिए ये स्पेशल Mutton Bhuna biryani को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Bhuna mutton biryani बनाने के लिए सबसे पहले हम बिरस्ता फ्राई करेंगे। तो गैस पे एक कुकर रखा है, उसमें हम एक कप तेल डालेंगे। अभी यहाँ तेल थोड़ा ज़्यादा ली मैंने। प्याज फ्राई करने के बाद इसमें से थोड़ा तेल निकाल लेंगे हम। कुछ खड़े गरम मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर दो तेज पत्ता लिया है, एक चम्मच शाहजीरा है और यहाँ पर आधा चम्मच काली मिर्चें है, एक बड़ी इलायची है, दो हरी इलायची है और दो से तीन छोटे दालचीनी के टुकड़े ये डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे तेल में थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है गरम मसालों की। साथ ही में देखिए हम प्याज भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक काट ली हूँ। ये प्याज डालकर फ्राई करेंगे हम, गोल्डन फ्राई करना है। इसी प्याज में से आधी प्याज हम बिरयानी की लेयर बिछाने के टाइम पर डालेंगे और आधी प्याज मसाले में ले लेंगे। तो सबसे पहले हम प्याज को गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक भी डाल देती हूँ मैं, इससे प्याज जल्दी से फ्राई हो जाती है और ज़्यादा देर तक क्रिस्पी भी रहती है। तो थोड़ा इसे और फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए इस टाइम पर प्याज को ध्यान रखना है क्योंकि फ़ौरन ही ये जलने लगती है। इसमें से हमें आधी प्याज निकालनी है। तो जैसे ही प्याज गोल्डन होने लगेगी गैस की फ्लेम हम धीमी कर देंगे। ये देखिए प्याज गोल्डन हो गई है, गैस की फ्लेम मैं धीमी कर देती हूँ और इसमें से आधी प्याज निकाल लेंगे हम। प्लेट में इस तरह से फैला देंगे। गैस की फ्लेम एकदम धीमी रखनी है ताकि प्याज जले नहीं। आधी प्याज निकाल लिए मैंने, इसे साइड में रख देते हैं। बिरयानी की लेयर बिछाते टाइम पर ये प्याज डालेंगे हम और इसी कुकर में बिरयानी का मसाला भी तैयार कर लेंगे। तो ये प्याज में से दो से तीन चम्मच तेल में निकाल लूँगी। थोड़ा ज़्यादा ही प्याज डाली थी मैंने, प्याज फ्राई करनी थी इसीलिए। ये देखिए तीन चम्मच तेल मैंने निकाल लिया है। गैस की फ्लेम एकदम धीमी है। उस टाइम पर एक चम्मच मिर्च डाल रही हूँ मैं, लाल मिर्च ली हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मटन में बहुत अच्छा कलर आ जाता है इसीलिए पहले लाल मिर्च डाल दी हूँ मैंने। अब इसमें फटाफट से मटन डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मटन ली हूँ।
इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से मटन में बहुत ही बढ़िया कलर आ जाता है। साथ ही में दो से तीन चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। अगर आपके मसाले जलने लगे तो आप इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हो। दो टमाटर लिए हैं इस तरह से काट कर और चार से पाँच हरी मिर्च काट कर ली है। आप चाहे तो हरी मिर्च को पेस्ट बनाकर भी ले सकते हो। अब गैस की फ्लेम तेज़ कर देंगे हम और दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से मटन को भून लेते हैं अदरक लहसुन के साथ। और जो टमाटर डाला है तो टमाटर भी पक जाएगा, मटन भी थोड़ा सा इसमें अच्छा सा भुन जाएगा। ये देख सकते हो आप कि बढ़िया सा कलर आ गया है मटन में। तेज़ आंच करके अच्छे से मटन को भून लेते हैं हम। तीन मिनट हो गए हैं। अब इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक। आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर है, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर है और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर है। तो आप कोई भी गरम मसाला ले सकते हो। अभी मैं यहाँ पर भुना मसाला भी डालने वाली हूँ। तो एक चम्मच मैं इसमें भुना मटन का मसाला डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये भुना मटन का मसाला ना हो तो जो बिरयानी का मसाला आता है वो भी डाल सकते हो। कोई भी नॉर्मल बिरयानी का मसाला ले सकते हो। एक चम्मच भुना मटन मसाला डाल दिया है मैंने। चार चम्मच यहाँ पर दही लिया है मैंने। तो दही को फेंट कर डालना है। फेंट कर डालने से दही मसाले में फटता नहीं है और दाने दाने नहीं बनकर आते हैं दही के। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट तक ये मसालों को अच्छी तरह से भून लेते हैं हम। पाँच से छः मिनट तक तेज़ आंच पर मैंने मटन को अच्छी तरह से भून लिया है। जो इसमें मैंने दही, टमाटर और मटन डाला था उसी का पानी निकला था, उसी में मसाला हमारा यहाँ पर भून चुका है। अब यहाँ पर हमें गोश्त को गलाना है। तो मैं इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि गोश्त में ज़रा सी कसर हमें बाकी रखनी है, क्योंकि ये हम Bhuna mutton biryani बना रहे हैं तो आगे मटन को भूनेंगे भी, इसीलिए बहुत ज़्यादा अगर गोश्त गल जाएगा पहले से ही तो फिर आगे बिरयानी में बोटियाँ टूटने लगेगी और गोश्त को भूनना भी है हमें। तो हल्की सी कसर मटन में बाकी रखेंगे। कुकर का ढक्कन मैं बंद कर देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः सीटियाँ लगा लेंगे। मटन को साइड में बॉईल करने रखा है, वहाँ तक बिरयानी के चावलों को उबाल लेते हैं हम। तो एक बड़े से पतीले में मैंने तीन लीटर पानी गर्म करने रखा है, उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो चार से पाँच यहाँ पर लौंग है, एक वादिया का फूल है, दो हरी इलायची है, एक तेज पत्ता है, दो हमने हरी मिर्च ले ली इस तरह से उसकी डंडी के साथ, और तीन चम्मच मैंने नमक लिया है। तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें क्योंकि ये पानी को हम छान लेते हैं। थोड़ा सा इसमें तेल डाल देते हैं। तो बिरस्ते का बचा हुआ ही तेल डाल रही हूँ, इससे चावल छुट्टे छुट्टे बनकर तैयार होते हैं। और थोड़ा सा नींबू का रस भी डालेंगे। नींबू का रस डालने से भी चावल खिले खिले रहते हैं हमारे बिरयानी के।
तो यहाँ पर मैंने बिरयानी के लॉन्ग ग्रेन जो बासमती राइस होते हैं ना, उसे आधा घंटा पानी में भिगो कर रखी थी। चावल अच्छी तरह से भीग चुके हैं। आप कोई भी बिरयानी के चावल ले सकते हो। तो चावलों को डाल देते हैं हम। पानी अच्छी तरह से गर्म हो उसके बाद चावलों को डालना है। 500 ग्राम मैंने मटन लिया है और यहाँ पर मैंने 750 ग्राम चावल लिए हैं। आप चाहे तो मटन और चावल एक जैसे नाप के ले सकते हो या फिर थोड़े चावलों को बढ़ाकर भी ले सकते हो। एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं हल्के हाथों से और चावलों को 80% तक कुक करना है हमें। बाकी चावलों को हम बिरयानी के साथ दम पर पकाएंगे। चावल यहाँ पर हमारे 80% तक पक चुके हैं। ये देखिए, इसमें ज़रा सी कसर बाकी है तो गैस बंद कर देती हूँ मैं और चावलों को छान लेते हैं। इस तरह से एक थाल में फैला देते हैं और इसे साइड में रख देते हैं हम। यहाँ पर कुकर की 4 से 5 सीटियाँ हो गई थी तो मैंने गैस बंद कर दिया था और अब कुकर ठंडा हो चुका है। मटन को चेक कर लेते हैं हम। तो मटन में मैंने थोड़ी सी कसर बाकी रखी है, तो अब ये मटन को हमें भूनना है क्योंकि हम यहाँ पर Mutton bhuna biryani बना रहे हैं। नॉर्मली जब हम बिरयानी बनाते हैं तो इसी तरह से मसाला तैयार कर लेते हैं मटन का और चावल बिछाकर बिरयानी की लेयर लगा देते हैं, लेकिन हम यहाँ पर स्पेशल Mutton bhuna biryani बना रहे हैं तो ये मटन को भूनेंगे। तो इसे साइड में रख देती हूँ और एक पैन ले लेते हैं मटन को भूनने के लिए। उसमें 1 चम्मच तेल डाल देते हैं। तो ये जो बिरस्ते का फ्राई किया हुआ तेल मैंने निकाल कर रखी थी वही डाल रही हूँ। तेल गरम हो गया है। अब ये जो मटन में की बोटियाँ है तो वो निकाल लेते हैं हम, क्योंकि हमें यहाँ पर बोटियों को भूनना है। भून कर लेंगे जब भी हमारी बिरयानी में Mutton bhuna का टेस्ट आएगा। ये देखिए, मटन की सारी बोटियाँ मैंने पैन में डाल दी है और ये जो मटन का मसाला है इसे साइड में रखा है मैंने। अब 4 से 5 मिनट के लिए मटन की बोटियों को अच्छी तरह से भूनेंगे हम। इसकी भुनाई अच्छे से करना है, जब भी जाके हमारी जो Mutton bhuna biryani बना रहे हैं उसमें ज़बरदस्त सा टेस्ट आएगा। इस तरह से जब भून कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा बिरयानी में टेस्ट आता है। आपके पास बड़ा सा तवा हो तो बड़े से तवे पर भी आप मटन की भुनाई कर सकते हो या फिर कढ़ाई में भी इसे भून सकते हो।
इस तरह से देखिए मटन की बोटी क्रिस्पी हो जाए ऊपर से, वहाँ तक हम मटन की बोटी को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं उलटते पलटते से। इसीलिए मैंने मटन को बहुत ज़्यादा नहीं गलाया है, क्योंकि हम जब इसे फ्राई करते हैं तो टूटे नहीं। तो थोड़ी सी कसर बाकी रख के मटन को हमें अच्छे से भूनना है। जितनी भुनाई हम अच्छी करेंगे इसकी, उतना ही अच्छा हमारी Mutton Bhuna biryani में टेस्ट आएगा। ये देखिए मटन को मैंने पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भून लिया है। माशाल्लाह देखिए कितनी अच्छी तरह से मटन हमारा भून चुका है। अब जो ग्रेवी हमने बचा के रखी है ना कुकर में, वो भी डाल देते हैं। और ये ग्रेवी की भी दो से तीन मिनट तक हमें भुनाई करनी है, जब भी जाके भुनी बिरयानी हमारी जो भुने मटन की बिरयानी है उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। बहुत ज़्यादा इसे सुखाना भी नहीं है, क्योंकि चावलों में जब हम ये मसाला डालेंगे ना तो चावलों में भी मसाला अच्छी तरह से चिपकना चाहिए, ताकि चावलों में भी अच्छा सा मसाले का फ्लेवर आए। तो बस तेज़ आंच पर दो से तीन मिनट के लिए मसाले को भून लेते हैं हम। देखिए थोड़ा सा तेल आपको ज़्यादा नज़र आ रहा होगा, तो मैं इसे निकाल कर चावलों के ऊपर से डालूंगी। जो एक्स्ट्रा का तेल या घी हम ऊपर से डालते हैं बिरयानी में, तो वो डालने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तेल में बहुत ही अच्छा मसालों का और सभी चीज़ों का फ्लेवर अच्छा सा है, तो यही तेल थोड़ा सा हम ऊपर से डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं। ग्रेवी को भी मैंने मटन के साथ अच्छी तरह से भून लिया है और आप देख सकते हो अल्हम्दुलिल्लाह ये ग्रेवी भी कितनी बढ़िया दिख रही है। तो जब इस तरह से हम मटन को और मसाले को अच्छे से भून कर लेते हैं ना, तभी हमारी ये मटन बिरयानी जो Bhuna biryani कहलाती है और बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगती है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा कोयले का स्मोकी फ्लेवर देंगे, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसमें कोयले का स्मोकी फ्लेवर देंगे हम। तो देखिए एक कोयले के टुकड़े को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें कटोरी में रखकर हम थोड़ा सा देसी घी डालेंगे या तेल डालकर जल्दी से इस पर ढक्कन ढक देना है और दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से ढककर रखेंगे हम, ताकि पूरे कोयले की स्मोकी फ्लेवर हमारी Mutton Bhuna biryani में आ जाए। तो अक्सर जब हमारे इधर नियाज़ होती है या फिर कोई बड़ी दावत का प्रोग्राम होता है तो चूल्हे पर खाना बनाया जाता है ना, तो लकड़े के जो कोयले बचते हैं ना, तो वो कोयले मैं बचा कर रख लेती हूँ। और जब भी इस तरह से कोई Mutton Bhuna biryani हो या कोई भी स्पेशल दावत में रखती हूँ तो इस तरह से कोयले का स्मोकी फ्लेवर देती हूँ, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है।
माशाल्लाह ये मसाले में बहुत ही अच्छी स्मोकी फ्लेवर की खुशबू आ रही है। तो ये कटोरी को निकाल लेते हैं हम। ये जो तेल ऊपर आया है ना, तो ये तेल को हम निकाल लेंगे और बिरयानी के चावलों के ऊपर से डालेंगे ताकि सभी चावलों में तेल बराबर से आ जाए। आपके मेहमान अगर आए हो और आपने इस तरह से Bhuna mutton biryani बनाई हो, वो आपकी तारीफ़ किए बिना बिल्कुल भी नहीं रहेंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी बनकर तैयार होती है। तो देखिए इतना तेल निकाल लिया है, ये बिरयानी के ऊपर चावलों पर डालेंगे हम। और देखिए माशाल्लाह ये MuttonBhuna मसाला हमारा तैयार है। जो अहमदाबाद में bhatiyar gali में MuttonBhuna मिलता है ना, तो बस इसी तरह से तवे पर वो MuttonBhuna बनाते हैं। तो चलिए अब बिरयानी की लेयर लगा देते हैं हम। अब बिरयानी के चावल को दम पर रखना है, तो उसी पतीले में जिसमें हमने चावलों को बॉईल किया था आधे चावल डाल देते हैं। हर बार देखिए हम लेयर बिछाकर चावलों को डालते हैं, इस बार हम आधे चावल पहले नीचे डाल देंगे पतीले में, ताकि चावलों में भी मसाले का अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। देखिए आधे चावल डाल दिए मैंने, इसे फैला देंगे। थोड़ा सा मैं चावलों पे बिरयानी का मसाला डाल रही हूँ ताकि चावलों में भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। आधा चम्मच मैंने बिरयानी का मसाला डाल दिया है। अब जो हमने भुना मटन मसाला तैयार करके रखा है तो वो सारा डाल देते हैं। तो इस तरह से फैलाते हुए डालेंगे हम। ये मटन मसाला जो हमने भुना था तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें से भी बहुत ही अच्छी स्मोकी फ्लेवर की खुशबू आ रही है। जिस तरह से भटियारे लोग बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह की खुशबू आ रही है। बिरयानी तो हम लोग बनाते ही रहते हैं, लेकिन एक बार आप इस तरह से ये MuttonBhuna biryani बनाएं। तो देखिए मटन का सारा मसाला मैंने यहीं पर डाल दिया है। इसीलिए ग्रेवी को मैंने बहुत ज़्यादा नहीं सुखाया था, क्योंकि चावलों में भी अच्छा सा ये मसाला हमारा लगना चाहिए। अब जो हमने तली हुई प्याज यानी बिरस्ता फ्राई करके बचा के रखा था ना, तो वो डालना है। तो पहले धनिया और पुदीना डाल देते हैं थोड़ा सा। अब ये बिरस्ता डालेंगे। बिरस्ते बिना तो बिरयानी का टेस्ट अधूरा सा लगता है, तो ये फ्राई की हुई प्याज भी बिरयानी में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है। तो अब ऊपर से बाकी बचे हुए सारे चावल डाल दूंगी मैं। तो ऊपर नीचे चावल है हमारे और बीच में MuttonBhuna मसाला हमने जो तैयार किया है वो डाल दिया है। तो ये बिरयानी में इसी तरह से बिरयानी की लेयर लगाई जाती है। चावलों को फैला देंगे। अब थोड़ा सा पुदीना और हरा धनिया डालेंगे और बचा हुआ बिरस्ता भी डाल देते हैं। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है बिरयानी में अभी से। अब ये जो MuttonBhuna में से बचा हुआ तेल था ना, तो इसे मैंने निकाल कर रखा था, तो ऊपर से डालेंगे। इसीलिए मैंने पहले से तेल ज़्यादा डाला था ताकि हमें ऊपर से एक्स्ट्रा ऑयल डालना ना पड़े। तो इस तरह से फैलाते हुए डालेंगे हम, ताकि सभी चावलों में तेल बराबर से आ जाए।
अब मैं इसमें दो बूंद केवड़ा एसेंस डाल रही हूँ। आपके पास केवड़ा वाटर हो तो वो भी डाल सकते हो, इससे भी बिरयानी में बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आ जाती है। थोड़ा सा ऊपर से बिरयानी का मसाला भी डाल देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पीला फूड कलर डालेंगे हम। अब इसे ढकने के लिए एक ढक्कन पर मैंने इस तरह से कपड़ा लगा दिया है ताकि जो भाप है वो बाहर ना जाए और बिरयानी दम पर अच्छी तरह से पके। अब बिरयानी को दम पर रख देते हैं। तो 12 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे दम पर पकाएंगे हम। यहाँ पर बिरयानी को दम पर रखे हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। हम गैस बंद कर लेते हैं और इसे खोल लेते हैं। माशाल्लाह, देखिए कितनी बेहतरीन दिख रही है हमारी बिरयानी। तो गर्मा गर्म ये बिरयानी को हम डिश आउट कर लेते हैं। गर्मा गर्म बिरयानी के चावलों को देख सकते हो आप कि एक एक दाना खिला खिला है। और जब मैंने इसे सर्व करने के लिए निकाला तो मसालों की इतनी खुशबू आ रही है कि मेरे पूरे घर में बिरयानी की महक फैल गई है। आप इस बिरयानी को बनाओगे तभी आपको इसका जायका पता चलेगा। ये दावतों वाली बिरयानी है, इसे जब भी बनाओगे तारीफ़ें ही पाओगे। आपने अभी तक कई तरह की बिरयानी खाई होगी, लेकिन इस बिरयानी की बात ही कुछ और है। तो आज की MuttonBhuna biryani की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में मुझे याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।